हाय फ्रेंड्स, अगले दो मिनट में मैं आपको बताऊंगी पनीर के पराठे कैसे बनाने हैं। सबसे पहले मैंने घर पे बनाया हुआ पनीर ले लिया है। इसको मैंने कद्दूकस कर लिया है अच्छी तरह से। आप चाहें तो इसे हाथ से भी मैश कर सकते हैं। मैंने इसे कद्दूकस कर लिया है और जब कद्दूकस कर लेंगे उसके बाद मैंने इसमें मिलाया है पतला पतला कटा हुआ प्याज और इसके बाद इसमें मिलाया है अदरक। ये भी मैंने पतला पतला काट लिया था, पतली पतली कटी हुई हरी मिर्ची, थोड़ा सा अजवाइन, नमक और थोड़ा सा मैंने इसमें मिलाया है गरम मसाला। और अब मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी और मिक्स हम इसे हल्के हल्के हाथों से ही करेंगे। और इसके बाद मैंने इसमें धनिया काट लिया है, धनिया से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसके बाद इसमें मैंने मिलाई थी काली मिर्ची का पाउडर। और अब मैंने एक आटे की लोई ले ली है, इसे मैंने पतला पतला थोड़ा सा बेल लिया है। आप अपने हिसाब से इसे बेल लें, लेकिन पनीर के पराठे बनाने में इजी रहते हैं तो आप इसे थोड़ा बड़े साइज़ का बना सकते हैं और पतले पतले भी बेल सकते हैं। इसके अंदर अब हम पनीर की फिलिंग भर देंगे। और अब मैंने इसे बेल लिया है और अब इसे हल्के हल्के हाथों से हम बेलेंगे। बेलने के बाद मैंने इसे तवे पे डाल लिया है। सबसे पहले एक साइड सेकने के बाद इसे मैंने पलटा है और उस साइड घी लगाया है। आप चाहें तो ऑयल भी लगा सकते हैं या बटर भी लगा सकते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, हमारा पराठा बनके तैयार हो गया है। और इसी तरह से मैं बाकी के पराठे भी बना लूँगी। पनीर के पराठे खाने में टेस्टी तो हैं ही, उसके साथ साथ ही ये एक बहुत ज़्यादा हेल्दी ऑप्शन है। आप इसे ब्रेकफास्ट के लिए बना सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, मेरे पराठे बनके तैयार हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक करें। Thank you friends.